आप एक लड़का है और आपको अपना सेक्स पावर कैसा है ये जानना है तो फिर आप जो है रिजी स्कैन टेस्ट करवा लीजिए। ये रिजी स्कैन टेस्ट सिर्फ लड़कों में होता है। रिजी स्कैन टेस्ट को हम लोग टेक्निकल टर्मिनोलॉजी में एनपीटीआर बोलते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुप्रियता और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरा इस YouTube channel homeo cat tips पे। दोस्तों, हमारे हिंदुस्तान में जब भी किसी लड़की या फिर लड़के का शादी करना होता है तो उस समय उस लड़की या फिर लड़के का माँ बाप या फिर घर वाले उन दोनों बच्चों की कुंडली मिलाया करता है, गुण मिलान किया जाता है, ये जानने के लिए कि इन दोनों का वैवाहिक जीवन कितना सुखी होने वाला है, कितना मंगलमय होने वाला है। और इसीलिए इस बात को जानने के लिए गुण मिलान जो है होना चाहिए। लेकिन इसी के साथ लड़का और लड़की का कुछ टेस्ट भी करवानी चाहिए, जिससे ये पता चले कि ये लड़का और लड़की एक दूसरे के लिए पूरी तरह से हर तरीके से फिट है इस शादी के लिए। Both physically, mentally and sexually they are fit enough to be get married. और इसके लिए कुछ टेस्ट करवाना बहुत ही जरूरी होता है, जैसे कि हमें ये पता चले कि लड़का और लड़की में बच्चा पैदा करने में किसी को भी असमर्थता है या नहीं, या इसके अलावा दोनों में से किसी को भी कोई सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है या नहीं, like S T D, H I V, S T I, इन बातों को भी जानना बहुत ही जरूरी है ताकि एक इंसान से दूसरी इंसान में ये रोग ना फैले। और इसीलिए बोथ मेल एंड फीमेल को शादी से पहले ये टेस्ट बिल्कुल करवानी चाहिए। H I V, V D R L, S T D and S T I, ये टेस्ट जो है हर किस होना चाहिए। Because अगर आप में से किसी को भी ये प्रॉब्लम अगर रहा और शादी के बाद जब भी आप बिना प्रोटेक्शन की सेक्स करेंगे तो फिर आपका दूसरा पार्टनर को ये फैल सकता है और एज ए रिजल्ट आपका जो न्यू बॉर्न बेबी होगा उसको भी जन्म से ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। तो ये कुछ टेस्ट है जो कि बिल्कुल हर हाल में करवानी चाहिए for both male and female जिनका शादी होने वाला है। और अब एक सेपरेट टेस्ट का बात करने वाला हूं जो कि लड़कों में करना चाहिए, उनका सेक्स पावर कैसा है ये जानने के लिए। तो अगर आप एक लड़का है और आपको अपना सेक्स पावर कैसा है ये जानना है तो फिर आप जो है रिजी स्कैन टेस्ट करवा लीजिए। ये रिजी स्कैन टेस्ट सिर्फ लड़कों में होता है। रिजी स्कैन टेस्ट को हम लोग टेक्निकल टर्मिनोलॉजी में एनपीटीआर बोलते हैं, मतलब नॉक्टर्नल पेनाइल ट्यूमोसेंस रिजिडिटी टेस्ट। इस टेस्ट से आपको पता चल जाएगा कि आपका वीर्य कैसा है, आपका लिंग में प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन होता है कि नहीं, आपका लिबिडो कैसा है, आपको इरेक्शन प्रॉपरली आता है कि नहीं, आपका पेनाइल में कोई इशू है कि नहीं, कोई प्रॉब्लम है कि नहीं। तो इस टेस्ट से आपको आपका सेक्सुअल फंक्शन कैसा है यह आपको बिल्कुल पता चल जाएगा। सिमिलरली लड़कियों में दो तीन टेस्ट करवानी बहुत ही जरूरी है, लाइक लड़कियों में एल एच एफ एस एच का लेवल कैसा है ये जानना बहुत ही जरूरी है। इसी के साथ thyroid T three, T four और टी एस एच का लेवल कैसा है ये भी जानना बहुत ही जरूरी है। ये दो चीजें अगर सही रहा लड़की में तो आप एक अनुमान लगाकर चल सकते हैं कि आपका शादी जिस लड़की से होने वाला है वो सेक्सुअली फिट है। तो मैं इस वीडियो में यही कहना चाहूँगा कि आप कुंडली बिल्कुल मिलाइए। कुंडली का एनालाइज तो आपको हर हाल में करना ही चाहिए। मैं खुद इस बात को मानता हूँ क्योंकि मैं एक डॉक्टर के साथ साथ मैं एक एस्ट्रोलॉजर भी हूँ। मैं इस पर पूरा बिलीव करता हूँ, लेकिन इसी के साथ जो टेस्ट मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं, ये टेस्ट बिल्कुल हर हाल में होनी चाहिए। बहुत फैमिली को मैं जानता हूँ जो कि इस टेस्ट को अब मैंडेटरी कर दिया है। हर हाल में बच्चों की शादी से पहले करवाते ही करवाते हैं, ताकि अपना बच्चों का आने वाला ज़िंदगी एकदम सुखमय के साथ बीते। और इसीलिए मैं आप लोगों का बीच में ये वीडियो लेकर आया हूँ, ताकि आप लोगों में एक जागरूकता आ सके और आप लोग भी इस वीडियो से अलर्ट हो। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करना चाहूँगा। So thank you very much and have a good day.